और नाउन किसको क्वालिफाई करता है? एडजेक्टिव किसको क्वालिफाई, एडजेक्टिव नाउन को क्वालिफाई करता है और एडजेक्टिव को क्वालिफाई कौन करता है? एडवर्ब। कभी कभी एडवर्ब ही एडवर्ब का क्वालिफाई कर देता है, तभी आज हम लिख पाते हैं very very good, very very good.
कह सकते हैं कि
Very भी नाउन जो है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है एक बटा वर्ब का, यानी नाउन जो है वर्ब का उल्टा है। कैसे? तो नाउन में एस लगाए तो प्लूरल, लेकिन वर्ब में एस लगाए तो सिंगुलर, तो उल्टा हुआ ना। तो याद रखने के लिए ये वाला बड़ा मस्त ट्रिक है कि noun equal to inversely proportional of one बटा वर्ब, यानी नाउन जो है एक बटा वर्ब का उल्टा।
अभी हम पढ़ेंगे।
एरर, और ये जो एरर है वो सब प्रीवियस ईयर का है, और जितना भी प्रीवियस ईयर का एरर है सब एक ही रूल बेस्ड पर होता है। 95% से प्लस बता रहे हैं कि सब प्रीवियस ईयर बेस्ड होता है। क्वेश्चन वही सेम नहीं मिलेगा, क्वेश्चन अलग रहेगा, लेकिन रूल सेम टू सेम रहेगा। हम अभी तक बहुत सारा एरर, बहुत सारा इंप्रूवमेंट, बहुत सारा क्लोज टेस्ट डाल चुके हैं। आप अगर ग्रामर देख रहे होंगे, अगर सीख रहे होंगे तो तेजी अगर लाना है तो क्लोज टेस्ट का वीडियो, इसका वीडियो देखें, क्योंकि हम ग्रामर पूरा बताते हैं, ठीक। और आप देखेंगे कि अगर हम दो दस वीडियो अगर आप लगातार देख चुके होंगे ना, तो फिर आगे आप खुद पता चल जाएगा कि अच्छा ये गलती क्यों था और ये सही क्यों, ठीक। तो आप हम क्या करें, अब अगर अच्छा लगता है ना तभी आप हमारे साथ कंटिन्यू रहे, लेकिन लगे कि नहीं हम दस मिनट टाइम दे करके बर्बाद हो गया, तो आप क्या करें कि वीडियो को स्किप कर दें, और ज़्यादा अगर दिमाग किचकिचा गया तो वीडियो को डिसलाइक कर दें और फिर किसी और का वीडियो देखें जहाँ से आप सीख रहे हो, ताकि नौकरी लेना जरूरी है, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं समझ में आएगा। बढ़ते हैं आगे, चलिए सब ठीक है। नीतू, अब नीतू क्या है? ये सिंगल लड़की है, मतलब एक लड़की का नाम है, और लड़की कुल मिला के यहाँ बोले तो नीतू जो है वो हमारा सब्जेक्ट है। और जब हम जानते हैं कि जब सिंगुलर हमारा सब्जेक्ट होता है, सिंगुलर सब्जेक्ट होता है, तो हमारा वर्ब भी कैसा होना चाहिए? तो वर्ब भी होना चाहिए हमारा सिंगुलर होना चाहिए। सवाल वर्ब सिंगुलर कब होता है? थोड़ा सा यहाँ उल्टा पलटा हो जाता है कि वर्ब जो सिंगुलर तब होता है ना कि वर्ब सिंगुलर तब होगा जब उसके अंत में एस है। ये ट्रिक है याद करने का, जिसके जिसके अंत में एस है वर्ब में, लेकिन वर्ब अगर पहचानना है कौन सिंगुलर कौन प्लूरल, तो जिसके अंत में एस है, एस फॉर सिंगुलर, ऐसे बचपन वाला याद रखते हैं, for apple, B for ball, C for cat, S for singular. तो ये जो एस है लास्ट में एस आया, जिसके जिसके अंत में लास्ट में एस है वो हमारा सिंगुलर है। तब आप लोग का सवाल कि हाँ तो क्या इज है, तो इज लास्ट में एस है, क्या ये सिंगुलर है? हाँ है, है तो लास्ट में। वाज क्या सिंगुलर है? हाँ है। हैज क्या सिंगुलर है? हाँ है। आप तो खाली लिंकिंग वर्ब ले रहे हैं, और कुछ तो लेकर के दिखाइए, कोई बात नहीं, और कुछ लेकर दिखाते हैं। इट मतलब खाना होता है, इट्स, क्या ये सिंगुलर है? हाँ है। अगर लिखे हैं हम डब्ल्यू एन टी वन, क्या ये सिंगुलर है? नहीं सिंगुलर है, क्योंकि एस लगेगा तभी वो सिंगुलर होगा, तो इसका मतलब एस देंगे तो ये क्या है? सिंगुलर। यानी वर्ब में क्या होता है कि लास्ट में एस है तो सिंगुलर है, और नहीं तो वो प्लूरल है। तो सिंगुलर सब्जेक्ट सिंगुलर वर्ब और प्लूरल सब्जेक्ट प्लूरल वर्ब। लेकिन नाउन में क्या होता है, जस्ट उल्टा होता है। नाउन में जैसे कोई एस लगाते हैं तो वो प्लूरल बन जाता है। जैसे पेन है तो इसको पेन्स करते, बुक है तो बुक्स करते, माइक है तो माइक्स करते।
तो नाउन में जब एस लगाते हैं तो वो हमारा बन जाता है प्लूरल, लेकिन अगर वर्ब में एस लगाते हैं तो हमारा बन जाता है सिंगुलर। ध्यान से समझिएगा, नाउन में एस लगा रहे तो बन रहा प्लूरल, लेकिन वर्ब में एस लगा रहे तो बन रहा हमारा सिंगुलर। यानी कहने का मतलब हम कह सकते हैं कि नाउन में एस लगाने के बाद प्लूरल बना, लेकिन अगर हम वर्ब में एस लगा रहे हैं तो ये सिंगुलर बना। यानी कह सकते हैं कि नाउन जो है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है एक बटा वर्ब का, यानी नाउन जो है वर्ब का उल्टा है। कैसे? तो नाउन में एस लगाए तो प्लूरल, लेकिन वर्ब में एस लगाए तो सिंगुलर, तो उल्टा हुआ ना। तो याद रखने के लिए ये वाला बड़ा मस्त ट्रिक है कि noun equal to inversely proportional of one बटा वर्ब, यानी नाउन जो है एक बटा वर्ब का उल्टा हो। ऐसे याद रखने के लिए कुछ कर ले, जुगाड़ चाहिए बस और कुछ नहीं। तो ये तो समझ में आ गया होगा कि सिंगुलर अगर सब्जेक्ट है तो हमको वर्ब भी कैसा चाहिए, सिंगुलर चाहिए। तो नीतू क्या है, लड़की का नाम, और लड़की एक सिंगुलर है यहाँ, ठीक। और जब सिंगुलर है तो हम बोले वर्ब जो आएगा वो सिंगुलर होगा, और वर्ब सिंगुलर का होता है एस फॉर सिंगुलर। तो यहाँ हैव आ गया, जो कि पहला ही गलत है। आप ये मत भड़किए कि पहला आंसर बता दें, हम क्यों नहीं गलत है ये भी बता देंगे, ठीक। तो यहाँ हैव, अब यहाँ हैव की जगह क्या करेंगे, तो हैज करेंगे। तो पहला नंबर गलत हुआ कि नीतू हैज होगा, हैव नहीं होगा। कोई सवाल अभी मन में चल रहा होगा कि साला इतना इजी इजी सवाल है, ऐसे कैसे? एग्जाम का जब प्रेशर होता है ना तो यही सवाल गलत होता है, ठीक है। तो यहाँ है नीतू हैज बिन, अब यहाँ हैज हो गया बिन। अब आगे देखते हैं, जब हैज बिन होता है, have been, have been perfect continuous tense है, और जब परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस है तो उसके बाद वर्ब का क्या है, चौथा फॉर्म है। चल यहाँ ये तो गलत हो गया, सही क्यों बताते हैं, तो ये सही हो गया। अब किसके लिए है, तो मेरे लिए है, मी, फॉर मी, मेरे लिए। चलिए ये दूसरा में कोई दिक्कत नहीं है। सिंस टेन ओ क्लॉक ये सही है। सवाल सही कैसे है, तो आप लोग याद रखेंगे, हम अभी ऐसे जैसे आप लोग पढ़ रहे थे, हम बोलेंगे लिखो फोर, तो कोई लिखेगा फोर इस तरह से, कोई लिखेगा फोर इस तरह से, ठीक। लेकिन अगर सिंस बोले तो फट से ऐसे लिख करके आ जाएगा। हम बोले लिखो फोर, तो कोई फोर इस तरह से लिखा, कोई फोर इस तरह से लिखा। ये फोर क्या नंबर, ये फोर नंबर के जैसा ही साउंड आ रहा है, तो नंबर वाले में हमेशा लगता है फोर, नंबर वाले में हमेशा फोर। जैसे चार दिनों से फोर डेज, तो क्या लिखेंगे, four four days, four four days. दस दिनों से फोर टेन डेज, बारह दिनों से फोर ट्वेंटी डेज, ट्वेल्व डेज, इस तरह से लिखेंगे। तो जितना भी नंबर आया बस फोर आएगा। लेकिन आप याद रखिएगा कि उसमें ईस्वी नहीं आना चाहिए, उसमें तारीख नहीं होना चाहिए, उसमें बजे नहीं होना चाहिए। बजे मतलब ओ क्लॉक, है ना। अगर ये सब के साथ नंबर है, खाली एक्सेप्शन यही रखना कि जितना नंबर वाला है सब में फोर लगेगा, और बिना नंबर वाले में क्या लगेगा, सिंस। नंबर वाले में फोर, बिना नंबर वाले में सिंस। एक्सेप्शन थोड़ा सा याद करना, ईस्वी तारीख बजे छोड़ करके, ईस्वी तारीख बजे छोड़ करके, ठीक है, तारीख बजे छोड़ करके, ये तीनों। क्यों? क्योंकि अगर ईस्वी रहा उन्नीस तो ये नंबर तो है लेकिन ईस्वी में गिनती आ जाएगा, इसलिए सिंस लगेगा, ठीक है। एक्सेप्शन है थोड़ा सा, इसका वीडियो बना के डाला हुआ। तो यहाँ देखेंगे टेन ओ क्लॉक और ओ क्लॉक है, इसका मतलब दस बजे का बात कर रहा है और बजे है दस तो नंबर है। अरे साला ये फोर कर दे रहे दस नंबर है, नहीं आगे देखना ईस्वी तारीख बजे, ईस्वी है नहीं है, तारीख है नहीं है, बजे है हाँ बजे है, और जब बजे है तो फिर सिंस हमारा क्या है सही है। जैसे पॉइंट ऑफ टाइम रहे तो सिंस लगाए, नहीं रहे तो फोर लगाए, ये थोड़ा मुश्किल होता है। अब इन द मॉर्निंग, अब जब मॉर्निंग का बात है तो इन है, ठीक है, इन मॉर्निंग इन होता है तो इन द मॉर्निंग सुबह, तो ये सब सही था, हमारा गलत था ये नंबर। आगे बढ़ते हैं, after knowing the truth, after knowing the, after knowing truth लिखा हुआ है। हालांकि आप याद रखें कि जब भी हम सच्चाई लिखते हैं ना, आफ्टर नोइंग लिखा है कि जानने के बाद, आफ्टर प्रीपोजिशन या नोइंग वर्ब हो गया तो एक तरह से जेरंड के रूप में आएगा। और यहाँ ट्रूथ जो है ना, आप हमेशा याद रखें, ये हमेशा अक्सर देखें हम इसको, इसीलिए मुंह में आ गया after knowing the truth. Truth के पहले हमेशा अक्सर क्या होता है ना, द का प्रयोग हो जाता है, ठीक है। ट्रूथ के पहले हमेशा क्या होता है, द का प्रयोग होता है। तो यही छोटा सा गलती था कि ट्रूथ के पहले द थोड़ा सा होता है, ये सब कॉम्प्लिकेटेड की साला कैसे याद रखे। तो आफ्टर नोइंग द ट्रूथ, जैसे रीडिंग करते करते आता है ना एक दो बार तो दिमाग में बैठ जाता है, अरे साला आफ्टर नोइंग द ट्रूथ होना चाहिए, ठीक। आगे देख लेते हैं थोड़ा सा कि सही है, हम तो बता दिए कि गलत कौन सा है, पहला नंबर गलत है आफ्टर नोइंग द ट्रूथ। अब आगे क्यों नहीं गलत है वो थोड़ा देख लेते हैं। लिखा है the jury took, the jury, the हमारा क्या है डिटर्मिनर, डिटर्मिनर ए भी हो सकता है, डिटर्मिनर एन भी हो सकता है, डिटर्मिनर द भी हो सकता है, वो हर चीज डिटर्मिनर है जिसके बाद नाउन होता है, ठीक है। सच भी तो डिटर्मिनर है। अब इसके बाद अगर एक वर्ड होता है तो नाउन है, लेकिन यहां देखेंगे तो एक ही वर्ड है, तो इसका मतलब ये जूरी जो है वो हमारा नाउन है। अगर दो वर्ड होता ना तो कहते हैं अरे साला पहला वाला का एडवर्ब है और दूसरा वाला का नाउन लिखो, पहला वाला सॉरी एडजेक्टिव लिखो दूसरा वाला नाउन लिखो। अगर तीन वर्ड है ना तब करो, एक काम करो, पहला वाला का लिख दो एडवर्ब, फिर लिख दो एडजेक्टिव और फिर लिखो नाउन। तो पहला रहे तो नाउन और दो रहे तो एडजेक्टिव नाउन और तीन रहे तो एडवर्ब एडजेक्टिव और नाउन, ठीक है। तो यहाँ तो एक ही वर्ड है तो इसका मतलब नाउन होगा। अब ये टुक क्या है, वर्ब है और वर्ब का दूसरा फॉर्म है। अभी तक सही है कि आफ्टर नोइंग द ट्रूथ, सच्चाई जानने के बाद the jury took the right decision, तब वो लोग सही डिसीजन लिया है, द राइट डिसीजन। अब यहाँ द फिर से डिटरमिनर आया, तो क्या वर्ड यूज हुआ है द के बाद, एक और दो, और जब दो वर्ड हुए तो दो अलम घुस दो, दो अलम घुस गए, अब घुस गए तो एक नाउन होगा और एक एडजेक्टिव होगा। तो पहिल का कहा गया, यह हमारा नाउन है और ये हमारा एडजेक्टिव हो जाएगा, ठीक। अगर यहाँ एडवर्ब का प्रयोग करते तो गलत हो जाता है, तब उसको हम एडजेक्टिव करते। इन द केस, किस केस के लिए, तो इस केस के लिए बात हुआ है, इसीलिए द का प्रयोग है क्योंकि डिसीजन मिल चुका। आगे बढ़ते हैं, दर्शन विश्ड, दर्शन का इच्छा हुआ, he had not went to the theme park, वो थीम पार्क नहीं जाएगा।
क्यों नहीं जाएगा देख लेते हैं आगे, थोड़ा सा देखते हैं कि सही कौन है। सबसे पहले दर्शन विश्ड, ये पास्ट का सेंटेंस है, वर्ब का दूसरा प्रयोग है, दर्शन कोई नाम है तो इसका मतलब पहला सही है, पहला में कोई गलती नहीं है। ही सिंगुलर है, किसके लिए है, दर्शन के लिए है, तो ही हैड नॉट, तो Darshan wished he had not went, कि वह नहीं जाएगा, दर्शन बोल रहा है वह नहीं जाएगा। अब इनका लिखा है हैड। अब थोड़ा सा ध्यान रखना कि एच के साथ हमेशा वर्ब का तीसरा फॉर्म प्रयोग होता है, एच के साथ हमेशा क्या होता है, वर्ब का तीसरा फॉर्म प्रयोग होता है। अच्छा, वर्ब का तीसरा में एच कौन कौन है हो, तो एच हैव है हो, एच हैज है और एच हैड है, एक गेट भी होता है, लेकिन ये सब के साथ वर्ब का तीसरा फॉर्म आएगा, लेकिन ये जब लिंकिंग वर्ब का काम करेगा तभी, जब मेन वर्ब का काम करने लगे ना ये सब तब नहीं, लिंकिंग वर्ब का काम करे तब नहीं। समझ में आ रहा है लिंकिंग वर्ब मेन वर्ब, ऐसे समझ कि इसके बाद अगर एक वर्ब रहेगा ना तो वही मेन वर्ब रहेगा। तो देखते हैं, अब ये है हैड, तो हैड है, इसके बाद वर्ब वेंट लिखल है, तो इसका मतलब ये लिंकिंग वर्ब है, सहायता करने के लिए आ रहा है। तो इसका मतलब हम बोले एच के साथ तो वर्ब थ्री होता है, लेकिन वेंट तो यहाँ तो वर्ब का दूसरा फॉर्म है, और ये एच जो हमेशा उसके साथ वर्ब थ्री आता है, तो वेंट को क्या करना पड़ेगा, गोन करना पड़ेगा कि he had not, sorry he had not gone to the theme park. अब कहाँ का बात है तो बता देते हैं, यहाँ लिखा है द थीम पार्क, द हमारा फिर से डिटर्मिनर है, ये थीम एडजेक्टिव हुआ और ये पार्क क्या हुआ, नाउन हुआ, वहां से लगा दिए। इन द फर्स्ट प्लेस, कहां पर, फर्स्ट प्लेस यानी पहली जगह पर। थोड़ा सा अगर हम देखें तो यह लिखा है इन द फर्स्ट प्लेस। जब भी हमारे पास ऑर्डिनल नंबर होता है, एक होता है ऑर्डिनल नंबर, एक होता है कार्डिनल नंबर, एक होता है मल्टीप्लिकेटिव नंबर। ध्यान से समझिएगा, ऑर्डिनल, कार्डिनल, मल्टीप्लिकेटिव। ऑर्डिनल का मतलब होता है जो ऑर्डर बताए, जैसे फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड, ये सब ऑर्डिनल नंबर है। और कार्डिनल जो कार्ड में लिखा रहे वन, टू, थ्री। मल्टीप्लिकेटिव मतलब मल्टीप्लाई होकर के मल्टीप्लिकेटिव रहेगा, जैसे सिंगल, डबल, ट्रिपल, ये सब रहेगा। ठीक है, ये हमेशा एकदम सीक्वेंस, सीक्वेंस में ही आएगा। ठीक है, तो हमेशा पहले ऑर्डिनल नंबर फिर कार्डिनल नंबर। अगर तीन गो नंबर का प्रयोग है ऑर्डिनल, कार्डिनल, मल्टीप्लिकेटिव का, तो सबसे पहले ऑर्डिनल लिखना, फिर कार्डिनल लिखना, फिर मल्टीप्लिकेटिव नंबर लिखना है। तो जब भी ऑर्डिनल नंबर का हम प्रयोग करते हैं तो उसके पहले अक्सर ज्यादातर हम क्या करते हैं, उसके पहले द का प्रयोग करते हैं, इसलिए बोलते हैं the first prime minister of India, तब बोलते हैं द फर्स्ट। ठीक है, तो इसीलिए लिखा है फर्स्ट है, तो ये फर्स्ट क्या है हमारा ऑर्डिनल नंबर, और ऑर्डिनल नंबर के पहले द का प्रयोग है, तो इसका मतलब ये सही है। ये सीक्वेंस याद रखिएगा ओसीएम। जैसे हम लिखे ना I have bought, I have bought, I have bought, यहां लिख देते हैं सिंगल।
two room, मतलब हम खरीदे हैं सिंगल टू रूम, तो ये गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ओसीएम के अनुसार चले तो चल ओ तो ओ वाला ordinal number first second third नहीं है, तो पहले कार्डिनल वाला आना चाहिए, मतलब टू पहले होना चाहिए, फिर मल्टीप्लिकेटिव यानी फिर मल्टीप्लिकेटिव यानी बाद में जाना चाहिए। तो यहाँ होना चाहिए टू यहाँ और सिंगल होना चाहिए यहाँ, तब ये सही होता कि I have bought two single room. तो ये हमारा होता सही और ये हमारा हो जाएगा गलत, क्योंकि ये सीक्वेंस आप याद रखें इसको। ठीक, आगे बढ़ते हैं। तो यहां तक ये सही हो गया, तो समझ में आ गया कि गलती कहां था। एच के साथ वर्ब का तीसरा फॉर्म आता है, बी नंबर गलती। यहां लिखा हुआ है एन लायन है। अब ये क्वेश्चन ये ऐसा नहीं कि हम अपने से बनाए, सब प्रीवियस ईयर का है। An lion is the most ferocious of all animals. Ferocious मतलब भयावह, डरावना। अब यहां लिखा है लायन, एक होता है ए, एक होता है एन। ये बचपन से पढ़ते हैं कि इसमें क से लेकर के अगर आज्ञा तक साउंड आए तो उसमें ए लिखते हैं, लेकिन अगर इसमें अंग से लेकर के आह तक साउंड आए तो उसमें लगाते हैं एन। लेकिन अगर हम लायन देखें तो आता है ला, और ला किसमें आता है? क ख ग घ, अंतर सिया रा ला हुआ तलब समुर्धन सा दन सा बुधन सा झमन सा, सब नाम ले ले। तो इसका मतलब है कि यहाँ एन कैसे आ जाएगा, क्योंकि आ अम आ तो है नहीं, और जब आ नहीं है तो एन, एन है, क्योंकि ला है तो हमको तो ए चाहिए था, एन कैसे हो गया? एन तो आ और अंग ला था तब तो आता, तो यहाँ क्या करना पड़ेगा, यही वाला गलत है। तो ये अब आप लोग का सवाल कि साला ये इतना इजी जी बता रहा नहीं, ये सवाल पूछा गया है, जब पूछा गया है तो गलत भी हुआ है, क्योंकि जब एग्जाम का प्रेशर था तो फ्लो फ्लो में पढ़ के निकलते हैं, लाइन तो नो एरर, कुछ गलती नहीं, ऐसा हो जाता है। तो पहला गलत हो गया, ठीक। अब ये, अब ये तो गलत हो गया पहला, अब दूसरा क्यों नहीं गलत है? लायन हमारा सिंगुलर है तो इज भी सिंगुलर है, और ऐसे भी ए और एन ये दोनों का दोनों सिंगुलर काउंटेबल नाउन को बताता है। सिंगुलर काउंटेबल नाउन, आप पेन से नहीं लिख सकते, आप पेन लिख सकते हैं, आप बुक्स नहीं लिख सकते, आप बुक लिख सकते हैं, एन ऑरेंज नहीं लिख सकते, एन ऑरेंजेस नहीं लिख सकते, एन ऑरेंज लिख सकते हैं, ऐसा। तो ये हमारा सिंगुलर था, तो ये सिंगुलर हो गया। अब यहाँ लिखा है द मोस्ट, अब मोस्ट हमारा क्या है, सुपरलेटिव डिग्री है, तो सुपरलेटिव डिग्री के पहले द का प्रयोग होता है, इसलिए मोस्ट के पहले द है। ठीक, फेरोसियस ऑफ ऑल एनिमल्स। अब ऑल का अगर कहानी समझ ले तो ऑल के बाद अगर काउंटेबल नाउन हो ना गिनने वाला, तो हम क्या करते हैं, प्लूरल नाउन का प्रयोग करते हैं, और एनिमल जानवर को हम गिन ही सकते हैं, इसलिए ऑल के बाद यहाँ प्लूरल नाउन का है, खाली एनिमल चूचे रहता गलत मार देते हैं इसको। तो ये क्या है, एनिमल्स ना होकर के, सॉरी एनिमल ना होकर के एनिमल्स सही है, तो ऑल एनिमल्स, कुल मिला के ऑल एनिमल्स, ऑल के बाद प्लूरल नाउन चाहिए, अरे यार ये तो सही हो रहे। सुपरलेटिव डिग्री के पहले हमको द चाहिए, अरे सही है, द मोस्ट फेरोसियस बहुत ही भयानक, ठीक है यार। उसके बाद अन लायन नहीं, हाँ ये गलत है, तो पहला क्या हो गया, गलत हो गया। आगे बढ़ते, द अवेलेबिलिटी ऑफ फंड्स, जो मौजूद है, उपलब्ध जो है फंड्स, will be इंश्योर्ड, ये सुनिश्चित किया है, if they all tried, They all tried to submit the proposals on time. इसमें ना एक थोड़ा सा रूल अगर आपको याद रहे ना तो बड़ा मस्त रहेगा बनाने में। हम लिख देते हैं, अगर इफ, ये कंडीशनल का है, अगर इफ के बाद वर्ब एक और पांच रहे तो आगे समझ जाना है शैल और विल का प्रयोग होगा, शैल और विल का प्रयोग होगा और आगे वर्ब वन होगा। अगर वर्ब वन ना भी लिखे ना तो भी चलेगा, क्योंकि मॉडल के बाद हमेशा वर्ब का पहला फॉर्म प्रयोग होता है, तो शैल और will model ही तो है, इसलिए वर्ब वन है। लेकिन अगर यही चीज पास्ट में अगर ले जाए, वर्ब एक को अगर हम पास्ट करें तो वर्ब टू हो जाएगा, तो इसका पास्ट क्या होता है भाई, तो इसका पास्ट होता है वुड, should would कर देते हैं, खाली वुड लिख दे तो चलेगा ना, वुड हो गया। और फिर हम वर्ब वन नहीं लिखते तो चलेगा, क्योंकि वुड भी तो मॉडल है, मॉडल के बाद वर्ब वन आता है। लेकिन अगर यही चीज थोड़ा सा अगर और बढ़े हम तो लगा दिए हैड, और एच के साथ हमेशा वर्ब का तीसरा फॉर्म आता है, तो ये वर्ब का तीसरा फॉर्म होगा। तो सवाल जब एच आया तो उधर भी एच आना चाहिए, तो कैसे करें, तो पास्ट है तो पास्ट लिख दो, और जब पास्ट लिख दिए तो यहां था तो पास्ट में तो आ ही गया था, ये पास्ट आ गया, तो फिर करेंगे हैव, बस खाली हैड की जगह करेंगे हैव और वर्ब का तीसरा फॉर्म। ये अगर तीनों का तीनों रूल याद है ना तो बड़ा मस्त, बहुत इंपॉर्टेंट है, एसएससी का फेवरेट रूल है ये, एकदम पूछ देता है, धाकड़ एकदम पूछ देता है। एसएससी का फेवरेट रूल है, धोख देगा सख्त से। तो अगर वर्ब एक और पांच रहे तो शैल will, to रहे तो वुड, और हैड रहे तो would plus have plus verb का तीसरा फॉर्म। अब अगर हम देखें तो यहां अगर देखें तो इफ और लिखल है they all tried, if plus verb two, और ऊपर अगर देखें तो लिखल है शैल विल, यहां लिखल है शैल विल, तो हमको आगे चाहिए था, हमको एक और पांच चाहिए था, लेकिन यहां लिख दिया है दो। अगर यहां दो रहता तो फिर यहां विल के जगह वुड रहता, वुड रहना चाहिए था। क्यों? क्योंकि अगर वर्ब टू है, यहां लिखा है if plus verb two tried, तो फिर आगे यहां वुड होना चाहिए था। अब सवाल कि हम हिये क्यों नहीं सुधारे, हिये क्यों सुधारे? अगर हम यहां अगर नहीं, अगर यहां लिखे the availability of funds will be ensured, ये सुनिश्चित किया गया है। ये मॉडल एक होता है मॉडल प्लस वर्ब का पहला फॉर्म, तो ये होता है एक्टिव वॉइस, और एक होता है modal plus be plus verb का तीसरा फॉर्म, ये होता है पैसिव वॉइस। तो हम क्या करते हैं, पैसिव वॉइस में मॉडल के बाद वर्ब का तीसरा फॉर्म लगाते हैं। और सबसे पहले ये पैसिव वॉइस में सेंटेंस है, हम सबसे पहले इसको वुड नहीं कर सकते क्योंकि हमको सेंटेंस पास्ट का चाहिए, सॉरी इसको, इसको सॉरी सॉरी इसको हम प्रेजेंट कर देते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ प्रेजेंट का प्रयोग है, will be ensured, will be ensured, the availability of funds will be ensured if they all try to submit the proposals on time. तो हमको सब प्रेजेंट चाहिए, इसलिए हम पास्ट ना करके अब सवाल के विल को हम वुड नहीं कर सकते, तो अगर वुड करते तो रूल तो सही हो जाता, मीनिंग भी सही हो जाता, लेकिन हम क्या करते उसको पास्ट में ले जाते, लेकिन हमको यहाँ प्रेजेंट देना है और प्रेजेंट देना है, इसलिए हम ट्राई को क्या करते हैं, will tried को कर देते हैं टी आर वाई ट्राई। बस यही है। आगे बढ़े, कंफ्यूजन मत रहिएगा इसमें कि वुड क्यों नहीं किया हम आगे, ठीक है। एक बार ध्यान से अगर गौर से पढ़िएगा सेंटेंस तो समझ में आएगा कि क्यों चेंज किया। ही प्रोमिस देम, वो प्रोमिस किया दैट की ही वुड श्योर रिपे। अभी हम जब बता रहे थे ना कि डिटर्मिनर के बाद अगर एक वर्ड होता है तो नाउन होता है, अगर दो वर्ड होता है तो एक एडजेक्टिव होता है और एक नाउन होता है, अगर तीन वर्ड होता है तो पहला वाला एडवर्ब होता है, दूसरा वाला एडजेक्टिव होता है और तीसरा वाला क्या होता है, नाउन होता है। ये जो एडवर्ब है ना, बड़ा मस्त आदमी है, ये बहुत बड़ा मस्त आदमी है। क्यों? क्योंकि एडवर्ब जो है ना वो एडजेक्टिव को क्वालिफाई करता है, और नाउन किसको क्वालिफाई करता है? एडजेक्टिव किसको क्वालिफाई? एडजेक्टिव नाउन को क्वालिफाई करता है, और एडजेक्टिव को क्वालिफाई कौन करता है? एडवर्ब। कभी-कभी एडवर्ब ही एडवर्ब का क्वालिफाई कर देता है, तभी आज हम लिख पाते हैं very very good, very very good. Very भी हमारा एडवर्ब, ये भी हमारा एडवर्ब। एडवर्ब का कौन क्वालिफाई कर रहा है? एडवर्ब ही कर रहा है। और एडवर्ब क्या करता है? एडवर्ब बड़ा मस्त आदमी बोले ना, एडवर्ब वर्ब को क्वालिफाई करता है। वर्ब के पहले हमको एडवर्ब चाहिए भाई, वर्ब को एडवर्ब चाहिए, और जब वर्ब को एडवर्ब चाहिए तो याद रखना है कि एडवर्ब ना 80% से 90% से ज्यादा एडवर्ब एलवाई एंडिंग वर्ड हमारा एडवर्ब होता है। तो अगर हम यहां देखें तो ही प्रोमिस, वो प्रोमिस किया देम उन लोगों से, तो ये है ही, और ये पास्ट का सेंटेंस है, मतलब कहानी पास्ट का चल रहा है, अभी तक कोई गलती नहीं। ही प्रोमिस देम, उनसे प्रोमिस किया दैट की ही वुड, अब ही सही है। अब जब यहां पास्ट का प्रयोग था तो यहां भी पास्ट है, और जब पास्ट है तो यहां तक सही है, कोई गलत नहीं है। अब श्योर रीपे, अब वुड के बाद हमको चाहिए वर्ब का पहला फॉर्म, वुड के बाद हमको क्या चाहिए? वर्ब का पहला फॉर्म। और जब वर्ब का पहला फॉर्म चाहिए तो हमारा रीपे जो है वो वर्ब का पहला फॉर्म है। साला जब वर्ब का पहला फॉर्म है, ये वर्ब है, तो फिर एक वर्ड वुड के बाद या तो छुछा वर्ब वन रहता, और वर्ब वन है तो फिर एक बीच में वाला वर्ड क्या है? तो वर्ब को क्वालिफाई करने के लिए कौन आना चाहिए? एडवर्ब। और एडवर्ब आना चाहिए तो एडवर्ब में एल वाई एंडिंग वर्ड क्या होता है? एडवर्ब होता है। तो साला ये तो गलत लिखा है, और जब गलत लिखा है तो इसमें एल वाई ठोक देते हैं, तब हो जाएगा सही। तो इसको करते हैं श्योरली, ठीक है, इसको करते हैं श्योरली। तो यहाँ ही प्रोमिस देम, वो प्रोमिस किया कि that he would surely repay, कि वो जरूर रिपे करेगा द लोन अर्जेंटली, तुरंत, ठीक है, अर्जेंटली यानी कि तुरंत। तो अब समझ में आ गया कि श्योर को क्या करना था, श्योरली करना था, द लोन अर्जेंटली, तुरंत, है ना, अर्जेंटली। हम बोले नब्बे परसेंट होता है ना एल वाई एंडिंग वर्ड, वो एडजेक्टिव होता है, ऐसा नहीं कि सब, क्यों? क्योंकि नाउन में एल वाई लगने के बाद ना वो एडजेक्टिव बनता है, नाउन में एल वाई लगा तो वो एडजेक्टिव बनेगा, और एडजेक्टिव में अगर एल वाई बना तब वो एडवर्ब बनता है, ठीक है, याद रखना ये सब चीज काम देगा। Karan call the restaurant, Karan call, Karan बुलाया रेस्टोरेंट में, to ask if he could reserve a table for tomorrow. क्या वो कल के आ, टेबल फॉर टुमारो, कल, कल मतलब कल के लिए क्या वो टेबल बुक कर सकता है ऐसा। तो करण कॉल द रेस्टोरेंट। अब अगर हम पहले देखें तो to ask if he could, या क्या लिखा है इफ ही कुड. अगर सेंटेंस हम थोड़ा सा अगर देखें तो इफ के बाद ये कुड है, और कुड हमारा पास्ट का सेंटेंस है।
कुड हमारा पास्ट का सेंटेंस है और कोई कहानी प्रेजेंट में तो चल नहीं रहा, क्योंकि बोल रहा है कि Karan call the restaurant, Karan call किया कहाँ, रेस्टोरेंट में। Karan call the restaurant, call किया और कॉल किया तो यहाँ पास्ट लिखल है, तो फिर ये प्रेजेंट में हो गया ऊपर, तो ये प्रेजेंट क्या कर रहा है, तो इसको करते हैं कॉल्ड। अब आप लोग का सवाल रहेगा अरे यार कुड को फिर कैन क्यों नहीं कर सकते, इसको बदल देते हैं प्रेजेंट में, उसको रहने देते हैं। तो इसका मतलब होता है कि करण कॉल करता है रेस्टोरेंट में, मतलब इसका मतलब है ना, अगर हम प्रेजेंट दे देते हैं, अगर हम प्रेजेंट दे देते हैं सिंपल में अगर एक पांच, तो इसका मतलब वो रेगुलर एक्शन है, और रेगुलर एक्शन तो है नहीं ये, वो तो कभी किया होगा। जैसे हम लोग बोलते हैं I am going to market daily, तो ये तो गलत बोलते हैं, हम डेली बाजार जा रहे हैं, नहीं, I go to market daily, हम प्रत्येक दिन बाजार जाते हैं। जो काम रेगुलर होता है तब उसमें हम एक और पांच का प्रयोग करते हैं, लेकिन यहां देखेंगे वर्ब का पहला फॉर्म प्रयोग है। और ऐसे भी करण कॉल लिखा हुआ है, ये ऐसे भी गलत है, क्यों? क्योंकि सिंगुलर सब्जेक्ट है, और जब सिंगुलर सब्जेक्ट है तो वर्ब भी हमारा सिंगुलर चाहिए था, और वर्ब सिंगुलर कब होता है, जब उसमें एस लग जाता है, तो यहाँ कॉल्स होना चाहिए था, ऐसे भी ये गलत है, तो करण कॉल्स होना चाहिए था, ऐसे भी गलत हो गया। लेकिन यहाँ रेगुलर एक्शन तो होने की डेली डेली तो फोन करता है, या तो रेगुलर या तो डेली का तो कोई चर्चा नहीं है, तो इसलिए हम इसको नहीं लिखेंगे और पहला को काटेंगे, क्योंकि ऐसे भी ये गलत है, तो ऐसे भी करके आ सकते थे। पहले के लाइन में पढ़ते ना, अरे करण सिंगुलर है, यहाँ सिंगुलर होना चाहिए वर्ब, यानी एस फोर सिंगुलर हो गया, एक्स फोर सिंगुलर हो गया, तो इसको काटो, आगे पढ़े या ना पढ़े भीतर जाए, उसे का मतलब है, तो यहाँ हो जाएगा कॉल्ड। ठीक, to ask if he could reserve a table for tomorrow, कल के लिए का टेबल बुक हो सकता है, इसके लिए वो फोन किया। आगे सी, सी क्या है, सिंगुलर, और हम जानते हैं कि जब सब्जेक्ट सिंगुलर हो तो वर्ब भी क्या चाहिए, सिंगुलर। और वर्ब जब जब देखें ना सब्जेक्ट से चालू हो तो दिमाग में एकदम कूदने लगना चाहिए, अरे ये सब्जेक्ट सिंगुलर है, आगे वर्ब सिंगुलर है, हाँ हाँ अच्छा सी एंड ही लिखल है, दूगो है, हाँ ठीक है दूगो है, इसका मतलब दूगो है तो प्लूरल है, और इसका मतलब वर्ब भी प्लूरल हमको चाहिए, कहाँ है प्लूरल है, अरे नहीं है, ये गलत है, तुरंत एकदम आ जाना चाहिए। सी हमारा क्या, सिंगुलर, और जब सिंगुलर वर्ब कैसा चाहिए, सिंगुलर, और वर्ब सिंगुलर कब होता है, जब उसमें एस लगता है, जब उसमें एस लगता है तब सिंगुलर होता है। तो फिर ये इनवाइट क्या कर रहा है, तो इसमें एस ठोक देते हैं, तो हो जाएगा she always invites me to dinner, हमेशा ही वो वही डिनर पे क्या करती है, बुलाती है ऑलवेज। अभी बोले कि जब रूटीन एक्शन रहता है तो वर्ब एक और पांच लगता है, देखिए ऑलवेज लिख दिया ना, रेगुलर ऑलवेज डेली, तो ये प्रयोग करते हैं। ठीक, आगे I think Jeremy will not have save. अभी हम बहुत अच्छा, I think मैंने सोच, मैं सोचता हूं, I think मैं सोचता हूं कि जेरेमी जो है will not save, नहीं बचा पाएगी इनफ मनी, बहुत ज्यादा पैसे। अगर हम देखें I think यहां तक सही है, जेरेमी will not ठीक है, कोई बात नहीं है कि will model है, मॉडल के बाद आगे जो भी होगा देखा जाएगा। लेकिन हम एक चीज अभी पढ़ाए थे कि एच के बाद हमेशा वर्ब का क्या होता है, वर्ब का तीसरा फॉर्म होता है। एच के बाद हमेशा वर्ब का तीसरा चाहिए आ रहा है, एच है और एच के बाद यहाँ से वर्ब का पहला फॉर्म है, इस साला क्या कर रहा है यहाँ, तो इसका मतलब इसको वर्ब का तीसरा फॉर्म करेंगे तो ई डी खाली डी लगा देंगे, यहाँ पे खाली डी लगाएंगे तो सेव्ड हो जाएगा। तो क्या गलत हो गया, बी नंबर में तो गलत हो गया, क्योंकि हैव के बाद वर्ब का तीसरा आएगा तो सेव्ड होगा, ऐसे भी ईडी सेव्ड होगा। ठीक, अब आगे देख लेते हैं कि सही है कि नहीं।
इनफ मनी, अरे यार इनफ मनी है कि सही कि नहीं है, कोई बात नहीं, लिख करके देखते हैं। इनफ, अगर इनफ का प्रयोग करना है तो दो चीज ध्यान में रखना है। अगर इनफ का प्रयोग करना है दो चीज ध्यान में रखना है। पहला कि एडजेक्टिव के ये बाद में यूज होगा और दूसरा ये नाउन के पहले यूज होगा। यहां अगर मनी देखें तो मनी हमारा क्या है, नाउन। इसका मतलब नाउन के पहले इनफ लगल है तो नाउन के पहले इनफ है। मनी इनफ अगर रहता तो गलत होता, लेकिन यह लिखा है इनफ मनी सही है, क्योंकि मनी हमारा नाउन है, पैसा नाउन है और नाउन है तो उसके पहले है इनफ, सही है। हम याद नहीं रहेगा, कैसे याद करें, हम भुला जाते हैं, कोई बात नहीं। अल्फाबेट एबीसीडी जानते हैं, बस वही याद रखना है। ए से पहले ए आता है, पहले एडजेक्टिव आएगा, बाद में ई आता है तो इनफ आएगा, फिर बाद में एन आता है तो बाद में नाउन हो जाएगा। याद हो गया ना कि इनफ के पहले एडजेक्टिव का प्रयोग होगा या फिर एडजेक्टिव और नाउन के पहले इनफ का प्रयोग होगा, तो ऐसे याद रखें। अभी ये तो हो गया, तो ऐसे याद रखना है कि एडजेक्टिव अगर है तब यहां लगेगा इनफ, एडजेक्टिव के बाद आता है इनफ, और नहीं तो नाउन के पहले आता है इनफ, यहां होगा नाउन। ठीक, तो ऐसे ही याद रखेंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा ना कि ए ई एन मतलब एडजेक्टिव इनफ नाउन, नाउन के पहले एडजेक्टिव के बाद, ऐसा होता है इनफ का कहानी। तो यह तो सही हो गया। बाय द टाइम, उस समय, द ईयर एंड्स, कब, जब ईयर समाप्त हो रहा था तब का बात कर रहा है। आगे बढ़े, ये तो समझ में आ गया होगा। सजनी हैड इंटरफेयर, अब हम क्या बोले, एच वाला से कितना कहां सवाल बन रहा है, सजनी हैड, कोई बात नहीं है, हैड लिखा है, एच है ना, एच के साथ हमको क्या चाहिए, वर्ब का तीसरा फॉर्म चाहिए, वर्ब का तीसरा फॉर्म कहाँ है, वर्ब का पहला फॉर्म लिख दिया तो गलत हो गया, हाँ डी लगा दो। Sajni had interfered in this matter, मतलब वो बाधा डाली, इंटरफेयर मतलब बाधा डालना, इन दिस मैटर, इस मैटर में हो गया कहानी। तो एच के सवाल से खाली कितना आया है हैज वाला से, और खाली सिंगुलर सब्जेक्ट सिंगुलर तो वर्ब भी सिंगुलर, खाली यही, और एच वाला से यही, तो चार पांच सवाल था। तो उम्मीद करते हैं कि ये पूरा का पूरा जो है एरर, हालांकि एरर दस है लेकिन दस चौक चालीस रूल सीखे होंगे इसमें। अब ऐसा नहीं कि फेंक दिए, हो सकता है तीस को बत्तीस को ऐसे बोल रहे। तो उम्मीद करते हैं कि ये ठीक लगा होगा, आप सीख रहे होंगे ग्रामर बहुत अच्छा से। उम्मीद करते हैं कि अच्छा लगा हो। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।